गुड मॉर्निंग स्टूटेंट्स आपके पाठैपुस्त का प्रथम, पाठै लटलका, प्रथम पुरुष पेश नंबर है 7 पेश नंबर 7 पर लटलका, प्रथम पुरुष पैलेश के बारे में जान लेते हैं आप जानते हैं कि धातू किरिया का मूल रूप होता है में विभाजित किया जाता है वर्तमानकाल भूतकाल और भविश्य लटलकार मिन्स वर्तमानकाल भूतकाल लंगलकार और भविश्यकाल लिटलकार का प्रयोग होता है पहले हमें यह जानना जरूरी है कि धातू का बेसिक रूप क्या होता है वह किस प्रकार से किस रूप में चलती है कौन से लकार में कौन सी धातु किस प्रकार प्रयोग किया जाता है तब हम यह सब जान जाते हैं तब ही हम किसी भी वाक्य को संस्कित में बना सकते हैं और संस्कित वाक्य का हिंद्या रुबात कर सकते हैं तो सबसे पहले लट लकार वर्ट मनकाल और उसमें भी प्रत्थमपुरूश, मध्यमपुरूश और उत्पुरूश एकवचन्णीवचन्ग भभवचन्ग यह हम सब जानते हैं तो सबसे पहले लटलकारणव Da СамAhal प्रत्थमपुरूश हम आज पढ़ रहे हैं करता के साथ क्रिया का प्रत्थमपुरूश बाल कहा हमारा करता है पठ्टी हमारा क्रिया है बाल कहां एक वचन तो पठ्धी भी एक वचन एक बालक पढ़ता है बाल कहू पढ़ता हां दो बालक पढ़ते हैं बाल का पठंटी बाल का भोवचन है तो धातु रूप भी हमारा भोवचन में चलेगा अनेक या दो से अधिक बालक पढ़ते हैं इस परकार प्रथम पुरुष में जो हमारे रूप चलते हैं एक वचन में पट्ती, दुई वचन में पट्ताह और भवचन में पठंती पट्ती पटता हाँ पठन्थी यह प्रथम पुरुश लटलकार में इस परकार से धातुरू चलते हैं अगर हमारे पास आता है डैश और चलती तो हमें देखना है कि चलती हमारा धातुरू एकवच्छन प्रथम पुरुश का है तो हम क्रिया या करता भी उसी परकार से लगाएंगे बाल कहा, अश्वह, सिंगह, आदी एक वचन में उसका प्रयोट किया जाएगा बाल है पुस्तकम पढ़ती, बालक पुस्तक पढ़ता है बालहु पुस्तके पढ़ता है, पुस्तके देवचन ने आ गया दो बालक पुस्तक पढ़ते हैं, बाला, पुस्तकानी, पठन्ती, अब हम देखते हैं कि बाला भी भुवचन है, पुस्तकानी भी भुवचन है और पठनती भी भोवचन है इस परकार सब इसने करता भी कर्व भी और धातु भी सब भोवचन ने प्रयोग की गए है अनेक बालग पुस्तके पढ़ते हैं तो इच है हमारे कोशन बन कर आजाए फ्लेंदा बलैंक्स की रूप में आजाए हमें एक वचन दीवचन और लकार क जानकारी होना बहुत आवश्यक है नेक्स वीडियो में आगे की लेसंद की साथ मिलते हैं गुद्बाई और टेक केर